इस वीडियो में कवर करेंगे उन खबरों को जो बिछले कुछ घंटों में सिक्षक बहाली को लेकर के हुई हैं और साथ में अखबार की खबरें भी आपके सामने होगी इस वीडियो को आखिर तक देखिए तो अभी के टाइम पर ग्राउन पर ये चल रहा है कि जो सेकंडरी वाले कैंडेट हैं वो तो एक्टिव नहीं है जो प्राइमरी वाले कैंडेट हैं उन लोगों ने अपना जो परदर्शन है जो अपनी तरफ से इफट है उसको तेज कर दिया है और बड़ा नेच्रूल हो बनता भी है जब लास्ट नियमावली जो है वो लास्ट कैबिनेट की बैठक में अप्रूव नहीं हुई तो अब तो और जादा मुसीबत खड़ी हो गई है तो अब जो प्राइमरी वाले कैंडेट हैं उन लोगों ने बहुत सारे जो एमेले हैं उन से मिलना शुरू कर दिया है और अपनी मांग को और पुरजोर तरीखे से रखना शुरू क कर दिया जैसा कि आप देख रहे हैं कि जो हाँ कहीं भी एलक्षन की रैली हो रही है एक विधान सभा छेतर में जो एलक्षन हो रहा वहां भी लोग अपना प्लेकार्ट लेकर के पहुंच जा रहे हैं वहां भी इसी मांग को रखा जा रहा है कि साथेंफेस की बाहली प्रोटोस्ट हो रहा है वहां भी और एक ही नेता पहुंच रहा हैं और वो हैं विजय सिन्हा आपके स्क्रीन पर इनका फोटो भी दिख रहा है तो अब विपक्ष के यहां पर विपक्ष का यह दावा है कि एक ग्राउंड पर भी काम करेगा और जब अपकमिंग विंटर स करना उसको समझना बहुत जरूरी है विजय सिन्हा के आने से या विधान सभा में मामले के उठ जाने से विज्यापन आ जाएगा इस बात की कोई गारेंटी नहीं है प्रोटेस्ट से असर पड़ता है लेकिन विपक्ष इस मुद्दे को उठाए और उसको उठाने से कुछ हो जाए इस बात का चांस बहुत कम है प्रोटेस्ट का असर हो सकता है ये तो आप लोग बहतर समझते हैं जो भी कैणिट अभी इस वीडियो को देख रहे हैं उनके परिशानी समझी जा सकते हैं जो पहले से सीटेट बीटेट पास है लेकिन लास्ट तीन साल का मैंने लास्ट तीन साल से मैं सिक्षक बहाली को पर मैं यह कह सकता हूं कि लास्ट तीन साल में जो कुछ हुआ है उसके अनुभव के इंसाब से मैं कह सकता हूं कि यह जो प्रोटेस्ट है नेताओं से मिलने का दौर है यह सब आप लोग चालू रखिए लेकिन साथ में पढ़ते भी रहिए अधर वाइस नहीं पढ़ेंग यह भी बहुत जरूरी है असी हजार सीट पर पौने पांच लाग क्यास पास कैन डेट चली बहुत साई लोग ऐसे भी होंगा जिन लोग ने अभी डीलेड में नाम ही लिखाया या बीड में नाम ही लिखाया और अप्लाई कर देया सीटेट के लिए लेकिन वो पूरा नही है और आपका सीटेट का स्कूर सौ के नीचे है अगर आप मेल कैन रेट है लड़कियों के तो मामला और है लड़कियों का तो पचास परसेंट रिजर्वेशन मतलब मायने रखता है तो लड़कियां तो निकल जाएंगे उनके लिए उतनी मुसीबत नहीं है लड़के फस जाएंगे इनका विहार बोर्ड का बैक्ग्राउंड है कैडमिक भी कमजोर है और सीटेट में भी सौ से कमला नमबर ला रखा है लड़के फस जाएंगे इसमें इसलिए प्रोटेस्ट कीजिए अपना जो भी ऑन ग्राउंड एक्टिव रहना है रहिए लेकिन साथ साथ थो तो मास लेवल पर कहां बहाली होती है कौन सा सिख्षक बहाली किया मास लेवल पर इतने साल के बाद के इंद्री विद्याले में बहाली लाया वो भी देख लिए कितना है दस बारा हाजार बहाली में क्या बनेगा पूरे देश भर का तो कहने का मतलब है कि जो बड़ी बहा तो कहने का मतलब है पुरा जोर लगाईए सीडिट में और परदर्शन वगरा करते रही आपने जगह पर है लेकिन एक्जामनेशन में भी पूरा अपनी तरफ से फोकस कीजिए एक्जामनेशन में बहतर स्कोर हो आज के वक्त की मांग यही है बागी सब चीजें आपनी जगह किया है उस बेसिस पर मैं बोल रहा हूं कि आप अपने परदर्शन के भरोसे नहीं बैठ सकते हैं नहीं किसी कोट केस के भरोसे बैठ सकते हैं नहीं किसी नेता के भरोसे बैठ सकते हैं और अगर आप किसी परदर्शन या किसी कोट केस या किसी नेता के भरोसे बैठते हैं तो आप बेवकूफी कर रहे हैं तो खेर यह सब चीज़ें अपनी जगह पर हैं आप दूसरी ख़बर की तरफ चलते हैं आपके स्कीन पर अभी देखिए नगर पालिका के चुनाओं होने हैं 18 और 28 दिसंबर को ये वाला इलक्शन जब खत्म हो जाएगा तो नगर निगम और के लावा ये वाली खबर देखिए ये खबर कोई सिक्षक बहाली की खबर नहीं है लेकिन आप लोगो याद होगा आज से कुछ महीने पहले ये वाले स्कूल की बात होई थी कि पिछड़ा वर्ग अती पिछड़ा वर्ग के लिए सरकार एक डेडिकेटेड स्कूल पर ये सिर्फ पिछड़ा वर्ग और अती पिछड़ा वर्ग के लिए है और यहाँ पर जो फैसलिटी जा रही है रहना फ्री खाना फ्री किताबें फ्री मतलब इसको आज के अख़बार में आप चेक कीजिए तमाम तरह के डीटेल्स उसमें लिख रखा है तो ये स्कूल रिखार्मैन्ट भी होगी यहाँ पर लायबरेरी के बात यहां पर कि जा रही है कि इस्टुदेंट्स को लायबरी एक से दिया जाया गा और सात में एक धिर लैभ की बात की जा रही है तो समझ जा यह इंशारा के इह की तरफ है तो अभी के लिए ही सारी खबेर है आगे कोई भी अपडेट आता है साथ में फेस की सिक्षक बाली संबंदी तो मैं आप तक जल्दी जल्दी पहुचाने कोशिश करूँगा थैंक्यू